उमेश पाल हत्याकान्द मामले में मुहमध गुलाम का नाम सामने आया है। इसके चलते भाजपा ने उसके भाई अलपसंद खेक प्रकोष्ट के महानगर अध्यक्ष राहिल हसन को पार्टी से निश्कासित कर दिया है। महानगर अध्यक्ष गनेश केसरवानी के अनुसार प्रयागराज में अलपसंद ख्यक प्रकोष्ट की पूरी कमेटी को ही भंग कर दिया गया है। राहिल के भाई गुलाम के खिलाफ उमेश पाल शुटाउट मामले में नामजद एफायर दर्ज है। बता दे की इस हत्याकांड में गुलाम को शुटर बताया जा रहा है और वारदात के बाद से वो फरार चल रहा है। पुलिस ने राहिल को हिरासत में ले रखा है और उमेश हत्याकांड से जुड़े आरोपितों को लेकर पूछताग जारी है।